हेलो गाइज मैं हूँ विरेंदर यादा हो सुआगत करता हूँ आप सभी का दोस्तों जो भी बच्चे cricket academy जोइंट करने की सोच रहे हैं या जो भी बच्चे cricket academy जोइंट करना चाहते हैं या बीडियो उनके लिए बहुत ज्यादा important होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि एक अच्छी अकेडमी कैसे जॉइन करें उस अकेडमी में क्या-क्या फैसलिटीज होने चाहिए, वहां के कोच कैसे होने चाहिए इस वीडियो में आपको A to Z सारे डिटेल बताने वाला हूँ इसलिए आप बिना स्किप किए इस वीडियो को पुरा लास्ट तक जरूरत दखें ताकि आपको सारी जानकारी बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाए और आप अपने लिए एक अच्छे से एकेडमी जॉइन कर पाओ दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्क्राइब ने किया तो यार अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाद हो क्योंकि इस चैनल पर आपको किर्कट से ले लेटे यूजपूल वीडियोस मिलते रहती है और आगे भी मिलते रहेंगी तो फिर चलिए आपका बीनस समय गवाज शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों जो सबसे पहली बात आपको ध्यान में रखनी है वो यह है कि आप जिस भी अकेडमी में अडिमिस्या लेने जा रहे हो सबसे पहले आप यह पता कर लो कि वह अकेडमी DDCA यानि दिल्ली एंडिश्ट किर्केट एसोसेशन से जुड़ा हुआ है या नहीं क्योंकि आजकल बहुत सारी SC अकेडमी है जो किर्केट के नाम पर पैसा कमाने का कारोबार चला रहे है आपको SC अकेडमियों से बिल्कुल बच कर रहना या अकेडमिया फ्रॉड भी हो सकती है इसलिए जो अकेडमी DDCA से अफिलेट हो या BCCI दोरा मानने ता पराप्त हो आप उसी अकेडमी में एडमिसल नहीं तो आपका करियार सुरू होने से फ़हले ही खत्म हो सकता है आपको जो दूसरी बात ध्यान में रखनी वह ये है कि आपकेडमी जॉइन करने से पहले उस अकेडमी के कोच के बारे में ये पता कर लें कि पता कर ले ना कि कोच सारे बच्चों को बराबर investigation को बराबर time देता है या और नहीं अगर वह कुछ सारे बच्चों के बराबर टाइम देता है तो आप बेजिजख हो के इस academy में admission ले सकते हो दोस्तो आपको तीसरी जो बात ध्यान में रखनी वो यह है कि आपको पता कर लेना कि उस academy में facilities क्या क्या मिलती है उस academy में turf wicket कितने हैं, cemented wicket कितने हैं, fitness के सारे समान है या नहीं उस academy में practice matches कितने खिला जाते हैं अगर वहाँ पर ये सारी facilities मौझूद हैं तो आप बेजिजख हो के इन academy में admission ले सकते हैं दोस्तों आपको चोथी जो बात ध्यान में रखनी है वो यह है कि आपको उस academy के बारे में ये पता कर लेना है कि उस academy का खुद का कोई ground है या नहीं क्योंकि अगर academy का खुद का कोई ground होगा तो आपके पास practice करने के लिए बहुत ही जादा समय होगा आप कभी भी जाकर वहाँ पर practice कर सकते हो और मालो अगर आप उस academy के पास खुद का कोई ground नहीं है तो आप ये पता कर ले कि वह academy सबता में कितने practice matches खिलाती है क्योंकि जब तक आप practice matches नहीं खिलोगे तब तक आपको अपने अंदर की abilities की बारे में पता नहीं चलेगा इसलिए आप जितना जादा practice matches खिलोगे उतना है जादा आपके अंदर निखार भी आएगा और आपको अपने abilities के बारा में पता भी चलेगा इसलिए अगर वह academy सब्ता में कम से कम 3 मेच खिलाती है तो आप उस academy को join कर सकते हो तो दोस्तो या थी एक अच्छी academy join करने के tips अगर आप इन 4 बातों को ध्यान में रखकर academy चूज करते हो तो यकीनन आप अपने लिए एक best cricket academy चूज कर सकते हो तो दोस्तो आज किस वीडियो में बस इतना ही I hope आपको वीडियो पसंद आये होगी अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना